आप देख रहे हैं Alpha Defence. Alpha Defence Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Social Media पर, Facebook, Instagram, Twitter और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defence English पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे डेविड स्लिंग के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे क्या खास है इस इजरायली एयर डिफेंस सिस्टम में और क्या यह सिस्टम भारत आ रहा है। भारत रशिया से पांच रेजिमेंट S four hundred Triumph खरीद रहा है। इस सिस्टम की पहली रेजिमेंट इस साल नवंबर या दिसंबर में आ जाएगी, लेकिन बॉर्डर पर जैसे हालात चल रहे हैं उस हिसाब से भारत को इस सिस्टम की जरूरत अभी है। और कुछ लोगों का मानना था कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह रशिया गए थे इसी चीज को इंश्योर करने के लिए, और रशिया की तरफ से जो कंफर्मेशन आया है उसके हिसाब से रशिया ज्यादा से ज्यादा इस सिस्टम को दिसंबर तक एक्सपेडाइट कर सकता है। उससे जल्दी इस सिस्टम की डिलीवरी पॉसिबल नहीं है। इस बीच एएनआई ने जो सूत्रों के माध्यम से एक रिपोर्ट दी थी कि कोई एक फ्रेंडली कंट्री भारत को एक एयर डिफेंस सिस्टम दे रहा है जिससे इस पूरे एरिया को आसानी से सिक्योर किया जा सकेगा, उसको लेकर स्पेकुलेशंस चालू है। जहां कई लोग इस सिस्टम को थाड बता रहे हैं, वहीं कई लोग ये मानकर बैठ चुके हैं कि ये सिस्टम डेविड स्लिंग है जो कि इसराइल से आता है। रिपोर्ट्स की मानी जाए तो इसराइल अपनी ऑपरेशनल डेविड स्लिंग भारत को दे रहा है, जिनको सीधे-सीधे लद्दाख में डिप्लॉय किया जाएगा। वैसे यहाँ पर यह समझना जरूरी है कि इसराइल और चाइना की रिलेशनशिप काफी अच्छी है और ऐसे में खुल के भारत के साथ खड़ा होना एक बड़ी बात होगी। वैसे मैं पर्सनली इस रिपोर्ट को अभी तक डाइजेस्ट नहीं कर पाया हूँ कि जो नया सिस्टम खरीदा जा रहा है वो डेविड स्लिंग है और इसराइल अपने डिप्लॉयड सिस्टम को भारत को दे रहा है। आने वाले समय में भारत की बैलिस्टिक मिसाइल शील्ड तैयार हो जाएगी, लेकिन अभी भारत के पास उतना समय नहीं है और इसलिए भारत को एक इंटरमीडिएट रेंज का एयर डिफेंस सिस्टम चाहिए जो कि रॉकेट्स को इंटरसेप्ट कर सके, और इस रोल में डेविड स्लिंग बिल्कुल सही बैठता है। दूसरा एस्पेक्ट है ट्रेनिंग को लेकर। David Sling system Spyder system को इंप्रूव करके बनाया गया है और भारत स्पाइडर सिस्टम पहले से ऑपरेट कर रहा है और इसीलिए इसकी ट्रेनिंग में ज्यादा समय नहीं लगेगा। आइए देखते हैं इस सिस्टम को और समझते हैं कि क्या खास है डेविड स्लिंग में। डेविड स्लिंग, जिसको मैजिक बॉन्ड भी कहा जाता है, इसको रफाल एडवांस सिस्टम और अमेरिकन कॉन्ट्रैक्टर रेथियॉन मिलकर बनाते हैं। ये system enemy planes, drones, helicopters, ballistic missile, long range rocket और क्रूज मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करने में सक्षम है। इसकी रेंज है 40 किलोमीटर से 300 किलोमीटर तक की, यानी कि अगर इजरायली सिस्टम्स को देखा जाए तो ये स्पाइडर सिस्टम के ऊपर की रेंज को कवर करते हैं। लेकिन अगर बात की जाए लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स की तो उनको इंटरसेप्ट करते हैं एरो सीरीज की मिसाइल्स।
डेविड स्लिंग सिस्टम में यूज की जाने वाली स्टनर मिसाइल एक यूनिक डिजाइन है। इस तरीके की मिसाइल आमतौर पर कहीं और देखने को नहीं मिलती है। इस मिसाइल की दो खास बातें हैं, पहला इसका गाइडेंस सिस्टम और दूसरा इसका प्रोपल्शन सिस्टम। अगर बात की जाए इसके प्रोपल्शन सिस्टम की, तो इस मिसाइल में यूज की जाती है तीन पल्स रॉकेट मोटर। यहाँ पर यह समझना जरूरी है कि पल्स रॉकेट मोटर्स का क्या फायदा होता है। पल्स रॉकेट मोटर्स में स्टेज रॉकेट मोटर्स की तरह यूज हो गई स्टेज मेन व्हीकल से डिटैच नहीं होती है, जिसके वजह से इस सिस्टम में कोई डिटैचमेंट मैकेनिज्म नहीं होती और ये सिस्टम हल्का होता है। दूसरी चीज, जब कोई सिस्टम अपने फ्लाइट एनवेलप में होता है तो एक समय के बाद इस सिस्टम को अपने पीछे कंटिन्यूअसली पावर की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि ये सिस्टम ऑलरेडी काफी ज्यादा स्पीड में होता है और एग्जिस्टिंग थ्रस्ट के साथ ही ये काफी दूर तक ऐसे ही जा सकता है। कंटिन्यूअसली थ्रस्ट जनरेशन कई बार वेस्टेज होता है। अगर इस समय इस मिसाइल के पीछे थ्रस्ट जनरेट होता रहेगा तो वो थ्रस्ट वेस्ट हो जाएगा। थ्रस्ट वेस्ट मतलब फ्यूल वेस्ट और इस मिसाइल की रेंज कम हो जाएगी। जब ये मिसाइल अपनी रिक्वायर्ड स्पीड तक पहुंच जाती है तब इस सिस्टम में इसकी रॉकेट मोटर्स को बंद कर दिया जाता है और जब इस थ्रस्ट की दोबारा आवश्यकता होती है उस समय इन रॉकेट मोटर्स को दोबारा रीइग्नाइट कर दिया जाता है। इस सिस्टम में तीन पल्सेस दी जा सकती हैं, यानी कि तीन बार रॉकेट मोटर्स इग्नाइट की जा सकती हैं और यही कारण है कि ये मिसाइल एक काफी छोटी और कॉम्पैक्ट मिसाइल है, बावजूद उसके इसकी रेंज काफी ज्यादा है। अगर बात की जाए इसके गाइडेंस सिस्टम की, तो ये बहुत ही यूनिक तरीके का गाइडेंस सिस्टम है। इसके सीकर में एक active electronically scanned array radar होता है। ये three D radar millimetre waves पर काम करता है, यानी कि इसकी ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी 30 से 300 गीगाहर्ट्ज के बीच में होती है, यानी कि इसको जैम करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। ये स्पेक्ट्रम बेसिकली माइक्रोवेव और इंफ्रारेड के बीच का स्पेक्ट्रम है, इसी वजह से इसका रेजोल्यूशन बहुत ज्यादा होता है और इस वेवलेंथ पर इंटरफेरेंस बहुत कम होती है। इसका जो दूसरा गाइडेंस सिस्टम है वो एक इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर असेंबली है, जिसमें डुअल इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इमेजिंग और इंफ्रारेड सीकर लगा हुआ है। यानी कि इस सीकर असेंबली में एक इंफ्रारेड सीकर है, साथ ही एक चार्ज कपल डिवाइस सीकर भी है। अगर इसको सिंप्लीफाई किया जाए तो इस सिस्टम में एक इंफ्रारेड कैमरा और एक high definition visible light camera लगा हुआ है, जो कि इंसान की आंख की तरह काम करता है। ये कैमरा किसी भी ऑब्जेक्ट की लेंथ, ब्रेथ, डेप्थ, हाइट आसानी से नाप सकता है और इसी वजह से इस मिसाइल के खिलाफ कोई भी काउंटर मेजर काम नहीं करता है। साल 2010 में ये सिस्टम भारत को ऑफर किया गया था, लेकिन ना ही तब ये सिस्टम ऑपरेशनल था और ना ही भारत एमटीसीआर का मेंबर। लेकिन जैसे ही भारत एमटीसीआर का मेंबर बना तो भारत की तरफ से कोशिश शुरू हो गई S four hundred Triumph को खरीदने की।
इस समय बॉर्डर पे जो कंडीशन चल रही है उसके हिसाब से भारत को किसी भी कंडीशन को हैंडल करने की पूरी तैयारी रखनी चाहिए। जैसा कि पिछले वीडियो में बताया गया था, चीनी एयरफोर्स के फाइटर जेट तिब्बत रीजन में अच्छे से ऑपरेट नहीं कर सकते और ये इतना बड़ा थ्रेट नहीं है, लेकिन चीनी टैक्टिकल मिसाइल्स और multi barrel rocket launcher system एक बड़ा थ्रेट है और अगर इस तरीके का सिस्टम भारतीय सेना के आर्सेनल में है तो ये डिटरेंस तो जरूर क्रिएट करेगा।
आपको क्या लगता है बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और अगर नहीं पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defence. धन्यवाद, जय हिंद।